Welcome friends, welcome to Semsols. और इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि कैसे आप राइम्स स्टोरीज का अपना खुद का यूट्यूब चैनल बना सकते हैं और घर बैठे बैठे अर्न कर सकते हैं। और इस तरह के वीडियोस को बनाना बहुत ही आसान है। पूरा वीडियोस का जो प्रोसेस है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, कंप्लीट प्रोसेस के कैसे कैसे होगा। पर उससे पहले मैं आपको एक चैनल दिखाना चाहता हूं। ये जो चैनल है हमारे एक स्टूडेंट ने बनाया है, जो अभी अराउंड 20 या 25 दिन पहले इन्होंने हमारा वर्कशॉप अटेंड किया था। तो हम लोग देखते हैं ये चैनल कब बना है। अक्टूबर 13 2022, 13 अक्टूबर को ये चैनल बना है, यानी कि अभी 25 दिन के अराउंड ये हुआ है। आज के डेट के हिसाब से ये 25 दिन है, पर मुझे पता है ये चैनल से पहले ही मोनेटाइज हो चुका है। 25 दिन पहले का ये चैनल 1.25 के सब्सक्राइबर और चैनल ऑलरेडी मोनेटाइज्ड है, ये पैसा अर्न कर रहा है। और आप समझ सकते हैं कि एक यूट्यूब चैनल जो महीने भर से कम के टाइम में मोनेटाइज हो जाए तो वो निश कितना अच्छा है और आप उससे कितना ज्यादा अर्न कर सकते हैं। तो ये जो स्टूडेंट हैं इन्होंने हमारा वर्कशॉप जो है वो अटेंड किया था। मैं आपको दिखा दूं, ये हमारा Facebook group, private Facebook group है, जो भी हमारे स्टूडेंट वर्कशॉप अटेंड करते हैं यहाँ रहते हैं। तो इन्होंने अभी पोस्ट किया है, तो आप देख सकते हैं एक दिन पहले इन्होंने पोस्ट किया है, 3 lakh plus views completed in 28 days, in 20 days, 20 दिन के अंदर में इनका 3 लाख जो व्यूज है वो इनके वीडियो पे हो गया। तो चलिए चैनल में देखते हैं कौन सा वीडियो है भाई इनका जो सबसे ज्यादा व्यू आया। तो वीडियो हम लोग देखते हैं। ये जो पहला वीडियो है इनका, इनका आप देख रहे हैं 3,10,000 व्यूज इनका आ गया। और ये वीडियो कब पोस्ट हुआ है? 3 वीक्स पहले, 21 दिन, 21 डेज में इनका चैनल मोनेटाइज हो जाता है। बहुत ही अच्छा नीश है ये। इस नीश में आप आराम से अपना खुद का यूट्यूब चैनल बना सकते हैं और बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और इस तरह के वीडियोस को बनाना बहुत ही आसान है। एक फिफ्थ क्लास का बच्चा भी इस तरह के वीडियोस को आराम से बना सकता है। एक बिगनर फ्रेंडली जो प्रोसेस बोला जाता है वो है, और ये काम कोई भी सक-, कर सकता है। हमारे जो वर्कशॉप में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें 2D animation के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है, हाउस वाइफ्स हैं, उन्होंने अपना खुद का चैनल बनाया है और वो अर्न कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये तो हुई भाई कि हमारे स्टूडेंट की बात। पहले मैं इस नीश के बारे में बता दूं कि इस नीश में एक्चुअली है ट्रैफिक कितना, कितना व्यूज आता है। कि आप चैनल तो बना लो भाई, व्यूज आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये भी देखने का बात है। जैसे एक पोएम है ek mota hati, अगर आप इस पोएम को गूगल पे जाके सर्च करोगे तो आप देख सकते हो कि 4 साल पहले ये जो वीडियो पोस्ट हुआ है इसका कितना व्यू है, 102 मिलियन व्यू। हो सकता है आपके मन में सवाल होगा कि सर ये तो बहुत पुराना वीडियो है, 4 साल पहले का। तो चलिए भाई, 3 महीने पहले का वीडियो है, 57 मिलियन व्यू, 57 मिलियन देख सकते हैं आप। अब आप नीचे आप आए, 2 वीक पहले 16 मिलियन व्यू। और ये कौन सा पोएम है, ek mota hati. अब चलिए हम लोग दूसरा पोएम देखते हैं, जैसे चंदा मामा दूर के ये जो पोएम है इसमें भी आप देख सकते हैं 9 साल पहले का वीडियो है, 732 मिलियन व्यू है। अब ये तो चलिए पुराना वीडियो हो गया। अब ये देख सकते हैं 2 मंथ पहले 9.5 मिलियन व्यू। तो ये तो भाई सर्टेन है कि इस नीश में बहुत व्यूज है। डिपेंड करता है कि आप इसको कितना जल्दी कैश करें। और सबसे बड़ी बात, बहुत ज्यादा कंपटीशन नहीं है। इस पूरा जो प्रोसेस है मैं जो आपको बताऊंगा तो आपको लगेगा कि आप ये आराम से कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप पवन जी से मिलना चाहते हैं, उनसे बात करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल पे इनका इंटरव्यू आने वाला है। हो सकता है कि इस वीक इंटरव्यू आ जाए उनका, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप उनका इंटरव्यू मिस ना कर सकें। उनका जो जर्नी है वो आप पूरा डिटेल में जान सकें कि कैसे इन्होंने 25 दिन में हमारा वर्कशॉप अटेंड करने के बाद अपना खुद का यूट्यूब चैनल बना के उसे मोनेटाइज कर लिया। तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा पूरा प्रोसेस है। ये जो पूरा वीडियो है मैंने इसे चार पार्ट में डिवाइड किया है। स्टेप वन में मैं आपको बताने वाला हूं कि राइम्स क्या होता है, कहां से हमें राइम्स मिलेगा। स्टेप टू में जो राइम्स हमें मिला उसे हम लोग वॉइस कैसे देंगे, वॉइस ओवर क्या होगा, क्या क्या प्रोसेस है। स्टेप थ्री, म्यूजिक कहां से आने वाला है। थर्ड, फोर्थ, एनिमेशन, हम लोग उसे एनिमेट कैसे करेंगे। तो ये चार प्रोसेस है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, एक भी स्टेप मिस मत करना, क्योंकि आप मिस करोगे तो फिर आपको एंड में प्रॉब्लम आएगी। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेप है राइम्स का कि हमें राइम्स कहां से मिलेगा। तो इसका सबसे बेस्ट ऑप्शन है सर्च ऑन गूगल। आप गूगल पे सर्च करो, बहुत सारे राइम्स मिलेंगे। चलिए मैं आपको गूगल पे सर्च करके दिखाता हूं। जैसे मैंने सर्च किया गूगल पे kids rhymes in Hindi, तो अब यहाँ पे एक साइट है, आप इसे क्लिक करें और बहुत सारी साइट आएगी। और रैंडमली मैंने ये साइट क्लिक कर दिया है, ऐसे बहुत सारी साइट आएगी। अब इसमें आप देख रहे हैं कि कितना सारा है, मछली जल की रानी है, मोर है, चंदा मामा है, इतना सारा है। सपोज हम लोग मछली रानी पे क्लिक करते हैं और देखते हैं भाई कि इसमें क्या पोएम है। तो आप देख रहे हैं मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। हम लोग सब जानते हैं इस पोएम के बारे में। तो आप क्या कर सकते हैं, गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। इस तरह आपको बहुत सारा पोएम मिल सकता है। अब आप क्या कर सकते हैं, इस पोएम में थोड़ा इंप्रोवाइज भी कर सकते हैं, एक या दो लाइन खुद का भी ऐड कर सकते हैं। नहीं भी करेंगे तब पर भी कोई दिक्कत नहीं है, पर करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। तो एक तो ये, सेकंड किड्स राइम बुक, बच्चों का राइम बुक आता है, वो भी बहुत अच्छा सोर्स है। अगर आपके घर में कोई बच्चा है आप उसका राइम बुक यूज कर सकते हैं। आप मार्केट से कोई राइम बुक खरीद सकते हैं, जरूरी नहीं है आपको नया बुक खरीदना है। आप कबाड़ी वाले के पास जाएं, वहां पे भी सेकेंड हैंड बुक आराम से मिलता है। दो तीन बुक खरीद के ले आए, बहुत सारा पोएम मिल जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा जो चैनल है, हमारे स्टूडेंट ने जो बनाया, एक वीडियो, पहला वीडियो ही वायरल हो गया, उनका चैनल उनके कारण मोनेटाइज हो गया। तो जितना ज़्यादा वीडियोस बनाओगे उतना अच्छा रहेगा। Third, track other YouTube channels, ये तो हुआ भाई आप खुद से खोज रहे हो। तीसरा, जो आपके कॉम्पिटिटर है, सपोज आप कोई एक पोएम है जैसे मछली जल की रानी आपने डाला, मछली जल की रानी आप जब सर्च कर रहे हो तो बहुत सारे अदर दूसरे चैनल्स आएंगे, आप उनके चैनल पे देखो कि वो क्या पोएम डाल रहे हैं। देखो जनरली से पोएम का लेंथ कितना होता है, ढाई से तीन मिनट, साढ़े तीन मिनट से ज़्यादा नहीं होता। उसमें भी क्या होता है कि कुछ लाइंस रिपीट मोड में होता है, तो बहुत चार या पांच लाइन का ही पोएम होता है। तो आपको क्या मिल जाता है, पोएम यहां से मिल जाता है। स्टेप वन हमारा जो पोएम है, राइम, राइम और पोएम एक ही बात है, वो हमें मिल गया। अब क्या है, हम स्टेप टू पे आते हैं। तो स्टेप टू हमारा क्या है, वॉइस। हमें वॉइस कहां से मिलेगा? जनरली राइम्स में क्या होता है कि वॉइस जो है वो एक फीमेल वॉइस होता है। मेल वॉइस जनरली बच्चे लोग प्रेफर नहीं करते हैं, उन्हें मजा नहीं आता होगा मे बी, क्योंकि बच्चे लोग हैं तो मदरली वॉइस से ज़्यादा मतलब कनेक्ट फील करते हैं। तो आपको क्या चाहिए, अगर आप फीमेल वॉइस यूज़ करते हो अपने राइम्स में तो आपका चैनल का सक्सेस होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। फीमेल वॉइस आपको कहाँ से मिलेगा? आप अपने फ्रेंड या फैमिली मेम्बर से बात कर सकते हो। आपके घर में कोई भी लेडीज़ होंगी, कोई फ्रेंड होगा, बहन होगी, मम्मी होगी, किसी से भी रिकॉर्ड करा सकते हो। पाँच या छः लाइनें कोई भी आपके लिए रिकॉर्ड कर सकता है। तो ये सेकंड पार्ट। और रिकॉर्ड करने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको सिर्फ मोबाइल में माइक चाहिए, आजकल सबके पास अवेलेबल होता है, यूज़ कीजिए और रिकॉर्ड कीजिए। थर्ड, आपको भाई किसी का हेल्प नहीं चाहिए तो फीवर पे जाओ। फीवर पे जब आप आउटसोर्स करोगे तो क्या होगा, पैसा खर्चा करना पड़ेगा। पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप ऐसे किसी फीमेल कैरेक्टर को नहीं जानते हो, अपने घर में फीमेल को नहीं जानते हो जो आपके लिए रिकॉर्ड नहीं कर दे, तो आप आराम से रिकॉर्ड कर सकते हो। अब क्या है नेक्स्ट स्टेप हमारा, क्या है, स्टेप थ्री। स्टेप थ्री में क्या है, हम लोग क्या करते हैं, जो भी वॉइस हमने रिकॉर्ड किया है उसको हम लोग क्या करते हैं, उसमें म्यूजिक डालते हैं। चलिए एक बार मैंने जो एक वॉइस रिकॉर्ड किया है, हम लोग पहले वो वॉइस सुनते हैं कि एक रॉ मोड में जो वॉइस रिकॉर्ड होता है तो कैसा सुनाई देता है। अब आप आवाज़ सुनाइए, ये आवाज़ क्या है, सिंपली एक आ, हमारे कलीग ने ये आवाज़ रिकॉर्ड किया, अभी कोई म्यूजिक नहीं है। देखिए कैसा सुनाई देता है।
ek mota hati झूम के चला, मकर के जाल में जाके वो फंसा।
क्लियर है आपको? एक जब आप मोबाइल से आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं तो आपको इसी तरह का आवाज़ मिलता है। तो हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो सेकंड स्टेप था उसमें हम लोग ने क्या किया था, सिर्फ और सिर्फ हम लोगों ने आवाज़ रिकॉर्ड किया। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं स्टेप टू में वॉइस। स्टेप थ्री जो है हमारा, उसमें हम लोग क्या करते हैं, ये जो आवाज़ है उसमें हम लोग क्या करते हैं, म्यूजिक डालते हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक। इसमें ऑप्शन क्या है आपके पास कि आप कैसे म्यूजिक डाल सकते हो। म्यूजिक डालने के लिए आपके पास ऑप्शन है कि आप YouTube का फ्री म्यूजिक लाइब्रेरी है, हम लोग वो यूज़ कर सकते हैं, वहां से हमें म्यूजिक मिल जाता है, तो आप उसको यूज़ करके म्यूजिक डाल सकते हो। अब जैसे इसमें क्या है, जैसे स्टार्टिंग में अगर हम लोग ये वॉइस सुनते हैं तो इसमें क्या है, हम लोग ध्यान से सुने फिर से।
ek mota hati झूम के चला,
अब जैसे ek mota hati झूम के चला, तो आपके पास क्या है, यहाँ पे आप दो तरह का वॉइस यूज कर सकते हैं। एक तो एक बैकग्राउंड वॉइस होगा जो म्यूजिक चलेगा, और दूसरा हाथी है, तो हाथी का जो आवाज है वो आप एलिफेंट का आवाज भी निकाल सकते हैं, क्योंकि हाथी चल रहा है तो ऑब्वियस है सुर से वो अपना आवाज कर रहा होगा। तो दो तरह का वॉइस जो है वो साथ में यहाँ पे चल सकता है। चलिए आगे सुनते हैं हम लोग।
मकर के जाल में जाके वो फंसा।
अब जैसे मकड़ी के जाल में जाके फंसा तो वहां पे क्या है, थोड़ा सा और हम लोग म्यूजिक यहाँ पे डाल सकते हैं। तो इसी तरह हम लोग म्यूजिक एडिट करते हैं। अब अब आप सोच रहे होंगे भाई ये तो बहुत थोड़ा टफ हो गया, ये मैं कैसे करूंगा। बहुत ही आसान है, हमें समझना होगा ये बात कि ये जो वीडियो आप बना रहे हो वो वीडियो आपके ऑस्कर नॉमिनेशन के लिए नहीं जाने वाला है, नहीं आपको कोई इसमें पॉइंट देने वाला है कि पवन जी आपने जो वीडियो बनाया है उसके लिए मैं आपको टेन आउट ऑफ एट दे रहा हूं, नाइन दे रहा हूं। नहीं, आपका वीडियो ऐसा होना चाहिए कि जो बच्चों को पसंद आए, बच्चों बच्चे जो देख रहे हैं उनको मजा आए, कहानी खत्म। और जैसे जैसे आप नया नया वीडियो बनाते जाओगे आप खुद एक्सपर्ट होते जाओगे उसमें। तो सेक हमारा क्या है, फ्री म्यूजिक लाइब्रेरी यूट्यूब का। तो यूट्यूब का फ्री म्यूजिक लाइब्रेरी के लिए आपको क्या करना है, सपोज हम लोग गूगल पे जाते हैं और हम लोग गूगल पे सर्च करते हैं फ्री यूट्यूब म्यूजिक लाइब्रेरी। तो ये यूट्यूब का फ्री म्यूजिक लाइब्रेरी, यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा म्यूजिक है। चलिए मैं एक म्यूजिक प्ले करता हूँ, ये देख सुनाई दिया आपको। ये भी इस तरह का बहुत सारा म्यूजिक है। आपको क्या करना है, सिर्फ डाउनलोड क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखना है ये डाउनलोड यूज डाउनलोड हो गया ये एम पी थ्री फाइल। अब आप इसको अपने जो सॉफ्टवेयर है उसमें यूज करके आराम से इसे यूज कर सकते हैं। और ये जो म्यूजिक आप यूज करेंगे इसमें किसी भी तरह का कोई भी कॉपीराइट नहीं आने वाला है। तो हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो स्टेप नेक्स्ट स्टेप था कि हम लोग फ्री म्यूजिक लाइब्रेरी यूज कर सकते हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, अदर प्रीमियम प्लेटफॉर्म है, बहुत सारे प्रीमियम प्लेटफॉर्म है जहां से आप म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हो, वो हम लोग यूज कर सकते हैं। उसके अलावा आपके पास थर्ड ऑप्शन है कि आउटसोर्स ऑन फीवर। आप फीवर पे आउटसोर्स कर सकते हो। बहुत लोग हैं जो इस तरह का काम करते हैं, म्यूजिक डालते हैं आपके ऑडियो पे, पर दे will charge. वो फ्री में सर्विस नहीं होगा, वो चार्ज करेंगे। तो अगर आप पैसा खर्चा करना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है, पर मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप अपना जो पहला, दूसरा, तीसरा वीडियो बना रहे हो मत जाओ, पैसा खर्चा मत करो, खुद से ही बनाओ, वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। नेक्स्ट पार्ट है कि नेवर कॉपी अदर म्यूजिक। बहुत बार क्या होगा, जब आप चैनल बनाओगे आपको लगेगा सामने वाला का म्यूजिक बहुत अच्छा है, मैं उसे यूज कर लूं। ये काम कभी मत करना, कभी भी किसी का म्यूजिक जो है वो कॉपी मत करना, क्योंकि आप इतना जो मेहनत करने वाले हो, आगे एनिमेशन का सारा मेहनत करने वाले हो, सब बेकार चला जाएगा। तो किसी का म्यूजिक मत यूज करो, खुद का म्यूजिक जो है वो यूज करो। बैकग्राउंड म्यूजिक डालो, हाथी मूव कर चल रहा है तो उसका चलने का स्टेप्स डाल दो, हाथी का आवाज का आवाज डाल दो, इस तरह म्यूजिक बनता है। जैसे अगर मैं आपको वीडियो मतलब ऑडियो सुनाऊं जो हम लोगों ने, हमारे एक एम्प्लॉय ने एडिट किया है, मतलब बहुत आप सुन सकते हैं इसे।
ek mota hati झूम के चला।
इसमें क्या है, एक बैकग्राउंड म्यूजिक है और साथ में हाथी का आवाज़ है। तो इस तरह हम लोग क्या करते हैं, आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं। एक बार जब आपका आवाज़ रिकॉर्ड हो जाए उसके बाद हम लोग आते हैं एनिमेशन पे कि हम लोग एनिमेट कैसे करेंगे। तो चलिए हम लोग एनिमेशन का पहले प्रोसेस समझते हैं। उससे पहले मैं आपको ऑलरेडी जो एक वीडियो बना हुआ है मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे ek mota hati का वीडियो, जैसे ये एक वीडियो ek mota hati का, हम लोग देखते हैं इसमें क्या हो रहा है। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एनिमेशन में क्या है कि बच्चे लोग खेल रहे हैं और उसके बाद थोड़ा देर के बाद क्या होगा, हाथी जो है वो आगे आ रहा है। अगर इस तरह का आप एनिमेशन बनाना चाहते हैं कि मैं इस तरह का एनिमेशन करना चाहता हूं अपने के लिए, तो हम लोग कैसे करेंगे, चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि ये पूरा प्रोसेस कैसे होगा। तो मैं आपको ये एनिमेशन भी सिखा रहा हूं कि ये कैसे होता है। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, अगर आप वहां पे हम लोगों ने ये जो वीडियो देखा उस वीडियो में क्या सबसे पहले क्या है, एक गांव का सीन है। तो हम लोग सबसे पहले एक सीन क्रिएट करते हैं। तो ये सीन क्रिएट करने के लिए हम लोग क्या जाते हैं, सॉफ्टवेयर में जाते हैं और सॉफ्टवेयर में हम लोग बैकग्राउंड में जाएंगे और बैकग्राउंड में यहाँ पे सपोज हम लोग सर्च करते हैं पार्क, कि पार्क जैसा कोई सीन मुझे मिल जाए। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारा यहाँ पे पार्क का सीन है, तो इसी में से कोई सीन हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सपोज ये जो सीन है वो मैं यूज़ करता हूँ, मैंने उस पर क्लिक किया और ये सीन यहाँ पे आ गया। अब सीन में क्या था, सीन में चार जो कैरेक्टर है, जो बच्चे लोग हैं वो खेल रहे हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, कैरेक्टर्स में जाते हैं और यहाँ पे कुछ बच्चों को हम लोग यहाँ पे ले आते हैं। सपोज ये एक है वो मुझे ठीक लग रहा है, ये बच्चा एक ठीक लग रहा है, ये बच्चा ठीक लग रहा है, और हम लोग देखते हैं और कौन-कौन से बच्चे हैं जो हम लोग ला सकते हैं यहाँ पे। तो ये एक बच्चा था, एक ये बच्चा है और एक ये है, कुछ और एक बच्चा, सपोज हम लोग इसे भी ले आते हैं। अब क्या है, ये तीन बच्चा यहाँ पे आ गया। अब मुझे क्या करना है इस सीन में कि इन बच्चों को ऑलरेडी अब चेहरा देख रहे हैं, सबको स्माइल कर रहा है। सपोज अगर नहीं भी कर रहा है, सपोज मुझे लगता है कि ये जो लड़का है इसको थोड़ा सा और खुश रख करना है मुझे, तो मैं क्या करता हूँ, एक्सप्रेशन में जाता हूँ और यहाँ पे मैं इसे कर देता हूँ हैप्पी, कि भाई तू खुश रहे, थोड़ा ज़्यादा स्माइल करते रहे। तो अब देख रहे हैं कि अब ये ज़्यादा ये स्माइल करने लगा। अब हम लोग क्या करते हैं कि सबको डांस कराते हैं, क्योंकि आप लास्ट वीडियो आपने देखा कि वहाँ सब लोग डांस कर रहे हैं। तो हम लोग क्या एक्शन में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं डांस। अब जैसे ये डांस का पोज है, सपोज इस लड़की को हमने ये डांसिंग पोज दे दिया। अब ये जो लड़का है इसके लिए हम लोग कुछ दूसरा पोज डांस का दे देते हैं। सपोज ये जो डांसिंग पोज है इसके लिए हो गया। अब ये जो लेडी है, ये जो मतलब थोड़ी बड़ी लड़की है, इसका जो हम लोग है यहाँ पे भी इसको भी हम लोग थोड़ा डांस दे देते हैं, डांसिंग डांस में देखते हैं कि और इसके लिए क्या क्या पोज अवेलेबल है। सपोज ये हम इसके लिए दे देते हैं और ये लड़का है इसको भी हम लोग कुछ ये डांस दे देते हैं। चलिए एक बार हम लोग देखते हैं कि ये जो हमने किया उस क्या हमें मतलब दिख रहा है इसमें। तो हम लोगों ने यहाँ पे इन चारों को हम लोगों ने अभी डांस करवाया, तो ये रेंडरिंग हो रहा है ये वीडियो, एक बार रेंडर होके आपको पता चलेगा कि क्या हो रहा है।
अब आप देख रहे हैं कि ये सब कोई क्या कर रहा है, डांस कर रहा है। और ये करना कितना आसान था, आप देख सकते हैं, बस मैंने क्लिक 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 किया और ये हो गया। अब हमें क्या करना है, हाथी को लेके आना है। एक हाथी है जो यहां से वॉक करते हुए जाएगा, तो चलिए हम लोग हाथी को लेके आते हैं। अब हम लोग एलिफेंट सर्च करते हैं यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं एलिफेंट का बहुत सारा ऑप्शन है। सपोज हम लोग ये वीडियो देखते हैं भाई कि एलिफेंट इसमें क्या कर रहा है, तो इसमें खड़ा होकर सूंड हिला रहा है। तो भाई मुझे अभी ये तो ऐसा चाहिए नहीं, मुझे ऐसा चाहिए जो वॉक कर रहा हो। हाँ, ये वॉक करते हुए आ रहा है, तो ये मेरे लिए ठीक है, मैंने इसे ऐड कर दिया। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको थोड़ा वो उल्टा डायरेक्शन में दोनों मिरर कर दिया हम लोगों ने। अब हम लोग इसे क्या करते हैं, इस हाथी को यहाँ से हम लोग यहाँ तक मूव कराते हैं। तो चलिए ये कैसे होगा देखें हम लोग। हम लोगों ने हाथी को सिलेक्ट किया, हम लोग यहाँ मोशन में जाते हैं और मोशन में यहाँ पे लाइन में, और ये मोशन यहाँ तक आ गया भाई कि हाथी यहाँ तक मूव करे। ये हम लोग चाहते हैं भाई ये पूरे सीन से ही बाहर निकलता जाए, तो थोड़ा दूर तक जाए, तो ये हम लोग यहाँ पे कर देते हैं। और हम लोग क्या करते हैं, इसको प्रीव्यू चेक करते हैं कि भाई अब ये क्या हो रहा है इस पूरे एनिमेशन में। तो अभी तक आपने एनिमेशन में क्या देखा, हम लोगों ने कैरेक्टर को डांस करवाया, अब देख रहे हैं हाथी चलते हुए जा रहा है। इसको करना कितना आसान था। अब आपको क्या करना है, उस गाने के अकॉर्डिंग इसको पूरा सेट करना है और ये बहुत ही आसान है। मतलब आप समझ सकते हैं कि इसको करने में कितना देर लगा, मुश्किल से 30 से 40 सेकंड। और आप भी इस तरह आराम से एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं। कार्टून जो Rhymes video है वो आप इंप्रोवाइज करके आराम से बना सकते हैं। और अगर आप इस चीज को डिटेल में सीखना चाहते हैं कि ये पूरा प्रोसेस कैसे काम करता है, 2D animation का सारा स्टेप्स क्या है, या ये तो Rhymes हुआ, उसके अलावा आप कार्टून वीडियोस, स्टोरीज वीडियोस बनाना चाहते हैं, बहुत सारी स्टोरीज वीडियो चलती है, जैसे चुड़ैल की कहानी, हॉरर कहानी, लालच भरी कहानी, गरीब की कहानी, अगर इस तरह का भी वीडियोस आप बनाना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। मैं 3 घंटे का Live Workshop करने वाला हूं 12 तारीख को शाम को 5 बजे, और इस वर्कशॉप में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं हर चीज। जो सॉफ्टवेयर आपने अभी देखा वो सॉफ्टवेयर का नाम क्या है, वो सॉफ्टवेयर कैसे यूज करते हैं, कैसे हमें वो सॉफ्टवेयर कम से कम प्राइस में मिल जाए, और ये जो पूरा स्टेप है कैसे हम लोग वीडियोस बनाएंगे और वीडियोस बनाने के बाद वो वीडियो जल्दी से जल्दी वायरल हो। जैसे आपने पवन को देखा, उसने कैसे हमारा ये वर्कशॉप अटेंड करने के बाद अपना खुद का चैनल बनाया और उस चैनल को 25 दिन से कम में भी अपने चैनल को मोनेटाइज कर लिया और वो अर्न कर रहे हैं, घर बैठे बैठे उस चैनल से अर्निंग स्टार्ट कर दिया है उन्होंने। और जैसे जैसे वो वीडियोस डालते जाएंगे वो चैनल ग्रो होता जाएगा। आप भी कर सकते हैं। इस तरह के वीडियोस को बनाना बहुत ही आसान है। आपने अभी देखा कि हम लोगों ने एनिमेशन बस क्लिक क्लिक करते गए, हम लोग एनिमेशन बन गया।
अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि आपको भी 2D animation सीखना है, आप सीरियस हैं कि आपको अपना खुद का राइम चैनल बनाना है या कार्टून स्टोरी चैनल बनाना है, तो आप हमारा जो वर्कशॉप है 12 तारीख का, ये वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप में से कोई है जो ये वीडियो बाद में देख रहा है तो आपको करना क्या है, मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, ये लिंक है वेबसाइट का, इस लिंक पे आप आओ, क्लिक करो, आपको यहाँ नेक्स्ट जो अपडेटेड डेट होगा वर्कशॉप का, जो हम लोग नेक्स्ट करने वाले हैं वो डेट आपको दिखेगा। आपको इस बटन को क्लिक करना है और हमारे वर्कशॉप को ज्वाइन करना है। इस 3 घंटे के वर्कशॉप में आप कंप्लीट प्रोसेस सीख जाते हैं 2D animation कैसे होता है। और अगर आप जानना चाहते हैं कि ऑलरेडी हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने क्या-क्या किया है, तो मैं आपको दिखा दूं कि हमारा वर्कशॉप अटेंड करने के बाद बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना खुद का चैनल बनाया है। और आप हमारे चैनल पे बहुत सारे, जैसे ये सब सैंपल वीडियोज़ है, आप ये देख सकते हैं। उसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट ने अपना टेस्टिमोनियल्स दिया है, वीडियो बना के बताया कि कैसे उनका ये जो वर्कशॉप है उन्हें कैसे हेल्प किया अपना खुद का चैनल बनाने के लिए, तो वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा जब आप नीचे आप जाएंगे हमारे चैनल साइट पे, तो आपको वहाँ पे हमारा ये लिंक मिलेगा। इस लिंक को जब आप क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितने लोग, कितने लोग हैं ऐसे जिन्होंने ये वर्कशॉप अटेंड करने के बाद अपना खुद का चैनल बनाया। जैसे ये रीजनल स्टोरी चैनल है, ये हॉरर स्टोरी का चैनल है, ये सारा चैनल का लिंक है जो हमारे स्टूडेंट्स ने बनाया है। अब आप देख सकते हैं, ये स्क्रॉल करते जाइए, यहाँ बहुत सारा आपको मिलेगा। तो अगर आप सीरियस हैं कि आपको 2D animation सीखना है, इस तरह के वीडियोस बनाना है, तो हमारे वर्कशॉप को ज्वाइन करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर शेयर करें। चलिए मैं आपको मिलता हूं वर्कशॉप में। Thank you, bye.